नमस्कार प्रिय मित्रों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel anvira education पर। मैं mahendra banjara आज फिर से आप लोगों के लिए मैथमेटिक्स की एक शानदार क्लास लेके आया हूं। आज की इस क्लास में हम अनुपात समानुपात का पार्ट फाइव, यानी इससे पहले चार वीडियोस अनुपात समानुपात से रिलेटेड हमारे चैनल पे अपलोड कर दिए गए हैं, तो आप उन्हें ज़रूर अच्छे से देखिए और अपने नोट्स बनाइए। और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे YouTube channel को सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने मित्रों तक इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और बहुत जल्द हम आप लोगों के लिए जो कॉन्टेस्ट आयोजित हो रहा है उसका पार्ट टू लेके आ रहे हैं, तो कंटिन्यू बने रहिएगा साथ में। आज की हम क्लास शुरू कर रहे हैं, तो आज का जो पार्ट पढ़ने वाले हैं वो टाइप नंबर आपके बारहवां है, क्योंकि इससे पहले ग्यारह टाइप हमने अच्छे से क्लियर कर लिए हैं और ये बारहवां टाइप, और सीधा ही हम इसके प्रश्नों की ओर चलते हैं। तो इसके अंदर समीकरण के ऊपर आधारित मैं प्रश्न आपको अनुपात समानुपात में समझा रहा हूं। इक्वेशन देके अनुपात पूछे तो आप किस प्रकार उसके प्रश्नों को हल करेंगे, अच्छे से देखिएगा। यदि यदि तीन एक्स स्क्वायर माइनस ग्यारह एक्स वाई, तीन एक्स स्क्वायर माइनस ग्यारह एक्स वाई प्लस दस वाई स्क्वायर बराबर जीरो हो तो, यानी ये एक समीकरण है, बराबर में जीरो हो गया इसलिए ये एक समीकरण है, हो तो x अनुपात y क्या होगा। चार ऑप्शन है आपके पास, दो अनुपात एक या पांच अनुपात तीन। ऑप्शनों को अच्छे से ध्यान दीजिएगा। ऑप्शन बी है दो अनुपात एक या तीन अनुपात पाँच। ऑप्शन सी है आपका चार अनुपात पाँच या दो अनुपात एक, एंड ऑप्शन डी है एक अनुपात दो या पाँच अनुपात तीन। चार ऑप्शन और चारों में भी दो दो ऑप्शन है, इसलिए इस प्रश्न को हल करने का तरीका समझिएगा कि जब समीकरण पर आधारित प्रश्न आए तो उस टाइम अपन को क्या करना है, ये इक्वल में क्या है जीरो, यानी यहां पर x और y और y, ये x अनुपात y आपको चाहिए। इस, इस प्रकार के प्रश्नों को करने के लिए आपको ऑप्शन चेक करने। ऑप्शन जैसे ऑप्शन ए, इसमें दो अनुपात एक और पांच अनुपात तीन है, तो आप पहले क्या करें, इसको x अनुपात y यानी ये x और ये y, y मान लीजिए, फिर दूसरी बार भी इसको x और इसको y मान लीजिए। ये वाली वैल्यू जब मैं यहां पे रखूं और बराबर में अगर परिणाम जीरो हो जाता है तब तो ये आंसर सही है, नहीं तो फिर आगे वाले आंसर की ओर बढ़ेंगे। क्लियर है ना? तो अच्छे से देखिएगा, यहां पर सबसे पहले x अनुपात y यानी दो अनुपात एक ले रहा हूं, तीन इंटू एक्स दो, दो का स्क्वायर, ग्यारह इंटू एक्स का मान दो, y का मान एक, प्लस दस इंटू वाई स्क्वायर यानी एक का स्क्वायर।
ध्यान दीजिएगा, पहले एक्स वाई इसे ले रहा हूं, दो का स्क्वायर चार होता है, ग्यारह दुआ बाईस और ये दस, क्योंकि एक का स्क्वायर एक ही होता है, चार तिया बारह माइनस बाईस प्लस दस, अगर पूरा कैंसिल करूं तो रिजल्ट क्या आता है, जीरो निकल के आता है। इसका मतलब दो अनुपात एक ऑप्शन नंबर ए में जो ये पहला है वो सही है। ऐसे कैसे पांच अनुपात तीन चेक करते हैं, इसके लिए यहां पर तीन एक्स की जगह पांच का स्क्वायर लिखूंगा, माइनस ग्यारह इंटू पांच इंटू तीन, क्योंकि एक्स और वाई ये है अब की बार, तो प्लस दस इंटू वाई का मान है तीन का स्क्वायर। ध्यान दीजिएगा तीन इंटू पांच का स्क्वायर पच्चीस, ग्यारह पांच पचपन और पचपन तिया कितना होता है एक सौ पैंसठ, तीन का स्क्वायर नौ, नौ इंटू दस कितना हो जाएगा नब्बे, पच्चीस तिया पिचहत्तर माइनस एक सौ पैंसठ माइनस नब्बे और सॉरी प्लस नब्बे, अगर पूरा कैंसिल करूँ तो रिजल्ट जीरो आ रहा है। इसका मतलब अपना ये ऑप्शन नंबर ए राइट है। अब इतना बड़ा और सबसे इजी तरीका यही है, आपको चाहे बड़ा लगे तो भी सबसे सरल तरीका ऑप्शन के बेस पे हमने आंसर निकाला है। लेकिन अगर ये प्रश्न कोई समीकरण हल करके करना चाहे तो भी कर सकता है। तीन एक्स स्क्वायर माइनस ग्यारह एक्स वाई प्लस दस वाई स्क्वायर बराबर में है जीरो, ये आपके सामने समीकरण है। अगर आप इस समीकरण को हल करना चाहते हैं तो समीकरण हल करने की शर्त क्या है, मध्य पद के दो ऐसे टुकड़े करो कि जोड़ने पर तो मध्य पद आना चाहिए और गुणा करने पर प्रथम पद इंटू अंतिम पद आना चाहिए। ये शर्त है समीकरण हल करने की। यहां पर देखिएगा तीन एक्स स्क्वायर, इस ग्यारह एक्स वाई के टुकड़े कर रहा हूं, पांच एक्स माइनस तीन, सॉरी पांच दस इंटू तीन कितना होता है तीस, छह पंजे तीस हो जाएगा, तो माइनस छह वाई, छह और पांच कितना होता है छह और पांच, और सबसे बड़ी बात यहां पर एक्स वाई इधर भी और एक्स वाई यहां पे भी होगा, क्योंकि छह और पांच ग्यारह एक्स वाई हो जाएगा, इंटू करूंगा तो तीस एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर हो जाएगा, प्लस का दस वाई स्क्वायर है ही है, बराबर में है जीरो। यहां से कॉमन क्या आ रहा है, एक्स इधर भी है एक्स इधर भी है, तीन एक्स अंदर बचा, यहां पर क्या बचा माइनस का पांच वाई, पूरे में से क्या कॉमन आ रहा है माइनस का दो वाई कॉमन आ रहा है, तो यहां पे तीन वाई बाहर तो अंदर एक्स, दो का भाग दस में पांच बार वाई, ये वाई अंदर बराबर जीरो, पूरे में से फिर क्या कॉमन तीन एक्स माइनस पांच वाई, ये तीन एक्स माइनस पांच वाई, यहाँ पे एक्स और उधर माइनस का दो वाई बराबर में जीरो। तो समीकरण का जब सरलीकरण करते हैं तो ये वाली चीज भी जीरो के बराबर और ये वाली चीज भी जीरो के बराबर होती है। तीन एक्स माइनस पांच वाई बराबर जीरो, इधर एक्स माइनस दो वाई बराबर जीरो। तो देखिएगा रिजल्ट, तीन एक्स बराबर पांच को उधर भेजते हैं बराबर पांच वाई, एक्स बराबर इस दो को उधर भेजूंगा तो बराबर में दो वाई।
अब आपको अनुपात चाहिए, यहां पर पहला ऑप्शन क्या है, दो अनुपात एक, पांच अनुपात तीन। मेरे को यहां से x अनुपात y निकालना है। x निकालने के लिए x पे हाथ रखूंगा तो पांच आ रहा है, y के लिए y पे हाथ रखूंगा तो x का मान तीन, पांच अनुपात तीन इसमें मिल गया, ठीक है। इसका देखें x बराबर दो वाई, यानी x अनुपात y, x के आगे एक है तो y वाला मान इधर और x वाला मान उधर, दो अनुपात एक भी है यहां पर। अगर आप समीकरण से हल करना चाहते हो तो ये तरीका है, नहीं तो सरल और सबसे इजी तरीका है मान रख के चेक कर लीजिए कि क्या बराबर में जीरो आता है। अगर मान रखने से बराबर में जीरो, जैसे दो अनुपात एक रखा रिजल्ट जीरो, जब पांच अनुपात तीन रखा तो रिजल्ट जीरो। ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो गया, ऑप्शन नंबर ए। और बहुत शानदार प्रश्न है, एग्जाम के लिए वेरी मोस्ट प्रश्न, तो अच्छे से ध्यान दीजिएगा और वीडियो पूरा जरूर देखें, क्योंकि पूरा देखोगे तो 100% आपके जीरो लेवल से इस अनुपात समानुपात के कंप्लीट डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। प्रश्न नंबर दो इसी टाइप का ले रहा हूं, इसी टाइप में एक प्रश्न और लेते हैं और उसको भी ऑप्शन के द्वारा चेक करते हैं क्या सही होगा या नहीं होगा। तो प्रश्न नंबर, प्रश्न इसी का है, अच्छे से देखिएगा कि यदि दो एक्स माइनस वाई का स्क्वायर, दो एक्स माइनस वाई का स्क्वायर, यदि दो एक्स माइनस वाई का स्क्वायर प्लस तीन वाई माइनस जेड का स्क्वायर बराबर जीरो हो तो ये चीज इक्वल जीरो के दी हुई है। अब की बार समीकरण की जगह यहां पर ब्रैकेट में इसको सॉल्व करके बराबर में जीरो लाना है, तो इतना अपन को नियम याद नहीं रहते। सबसे सरल तरीका ऑप्शन के बेस पे जांच कर लीजिए, आपका रिजल्ट आपके सामने होगा। यहाँ पर x भी है, y भी है और z भी है, क्योंकि आपको यहाँ पे x अनुपात y अनुपात z पूछा जा रहा है। ऑप्शन ए, ऑप्शन ए में है आपके एक अनुपात दो अनुपात दो, ऑप्शन बी में है आपका दो अनुपात एक अनुपात दो, ऑप्शन सी आपके सामने क्या है दो अनुपात तीन अनुपात एक, एंड ऑप्शन डी है आपका एक अनुपात दो अनुपात छः। और अब देखो मैं ऑप्शन के आधार पे प्रत्येक ऑप्शन इसमें चेक करके बता रहा हूं आपको कि क्या वाकई में ही ऑप्शन के बेस पे करें तो ये राइट होगा अपना। आराम से देखिएगा, दो एक्स माइनस वाई का स्क्वायर प्लस तीन वाई माइनस जेड का स्क्वायर बराबर में है जीरो। सबसे पहले अपन चेक करते हैं ऑप्शन नंबर ए। अगर मैं ऑप्शन नंबर ए की बात करूं तो ये x है, ये y है और ये z है। X, y और z आ गए आपके पास। यहां पर मान रखते हैं दो इंटू एक्स का मान एक रखा, y, y का मान दो, ऊपर क्या है स्क्वायर प्लस तीन, y का मान कितना है दो, z का मान कितना है दो, बराबर में क्या लाना है जीरो। सॉल्व करके चेक करते हैं, दो इंटू एक दो, दो माइनस दो जीरो, जीरो का स्क्वायर क्या होता है, जीरो का स्क्वायर जीरो ही होता है, प्लस का प्लस रहने दीजिए, तीन इंटू दो छः, छः माइनस दो चार, चार का स्क्वायर सोलह। क्या ये रिजल्ट उधर बराबर में जो जीरो है उसके इक्वल है क्या? नहीं है। इसका मतलब ये ऑप्शन क्या है, रॉन्ग। आगे बढ़ते हैं, ऑप्शन नंबर बी चेक करते हैं। अब देखो फास्टली चेक करना है, माइंड पूरा एक्टिव रखिएगा। आपके सामने इक्वेशन ये है दो एक्स माइनस वाई का स्क्वायर प्लस तीन वाई माइनस जेड का स्क्वायर। दो यहां पे रखूंगा क्योंकि ये एक्स ये वाई और ये है जेड। एक्स का मान दो, दो इंटू दो चार, वाई का मान एक, चार में से एक गया तीन, तीन का स्क्वायर, तीन का स्क्वायर नौ होता है। बराबर में क्या है, अच्छे से देखिए, बराबर में क्या है जीरो। अब मैं ये कह रहा हूं कि यहां पर प्लस में कुछ भी मान आए, ये तो रिजल्ट नौ तो आना ही आना है, इसका मतलब जीरो इसका भी नहीं आएगा। यहां पे देखें, इसको भी आप चेक कीजिए, जीरो नहीं आएगा। डी ऑप्शन देखिएगा, यहां पे अप्लाई करते हैं, दो इंटू एक्स का मान एक, वाई का मान दो, ऐसे कैसे तीन, वाई का मान दो, जेड का मान छः, दो में से दो जीरो का स्क्वायर, तीन दो छः, छः माइनस छः जीरो का स्क्वायर, तो जीरो का स्क्वायर जीरो ही तो होता है, जीरो का स्क्वायर जीरो और जीरो प्लस जीरो करूंगा तो भी जीरो ही आएगा। क्लियर हो गया डाउट आपका? अगर ऑप्शन के बेस पे कभी अपन को अनुपात निकालना हो या अनुपात की जांच करनी हो तो किस प्रकार अपन कर सकते हैं। अब अपन टाइप नंबर तेरह में बहुत महत्वपूर्ण प्रश्नों की बात करेंगे, क्योंकि टाइप नंबर जो तेरह है आपका, उसमें भी आपको समीकरण के ऊपर आधारित कॉन्सेप्ट मिलने वाला है, लेकिन सबसे बड़ी चीज कि उसमें अनुपात स्वतंत्र की स्थिति पूर्णतः आपको क्लियर हो जाएगी। अनुपात स्वतंत्र होता है या नहीं होता है उसका पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। और आप लोगों के लिए ये जो पूरे टाइप में टाइप बना के आपको बता रहा हूँ वो पटवार के एग्जाम के लिए बहुत आपके लिए उपयोगी सिद्ध होने वाले हैं। तो कंटिन्यू आप पूरे वीडियोस को देखिएगा और अच्छे से नोट्स बनाइएगा। कंटिन्यू आप पूरा वीडियो देखिएगा और साथ में अपने मित्रों तक इसे अच्छे से शेयर भी कर दीजिएगा, क्योंकि बहुत शानदार प्रश्न इस पूरे वीडियो सीरीज में आपको बताए जा रहे हैं। इसके अंदर पहला प्रश्न है, यदि यदि a plus B यदि a plus B अनुपात b plus C अनुपात c plus ए बराबर छः अनुपात सात अनुपात आठ व a plus B plus C बराबर चौदह हो तो आपको यहां पर c का क्या बताना है, c का मान बताना है। ऑप्शन भी सुन लीजिए, ऑप्शन ए है छः, ऑप्शन बी है सात, ऑप्शन सी है आपका अठारह एंड ऑप्शन डी है आपका चौदह। प्रश्न बहुत ही शानदार है आपके सामने। यहां पर a plus B दोनों का योग मिला के छह है, b plus सी का योग सात है, c plus ए का योग आठ है। तो देखिएगा a plus B, B plus C, तो इस अनुपात का रिजल्ट आपके सामने a plus B का मान छह है, b plus सी का मान कितना है सात, c plus ए का मान कितना है आठ। अब मैंने आपको कहा था यहां पर कि अनुपात स्वतंत्र होता है या नहीं होता है, उसकी क्या कंडीशन होती है वो भी चीज अपन को यहां देखने को मिलेगी। A plus B plus C आपको चौदह दिया हुआ है, अच्छे से ध्यान दीजिएगा। A plus B plus C बराबर कितना दिया हुआ है चौदह। यहां पर a plus B का मान, b plus सी का मान, c plus ए का मान, लेकिन ये अनुपात में है और अनुपात कभी स्वतंत्र नहीं होता। तो a plus B का मान छह एक्स लिख रहा हूं, इन दोनों का योग और इसके साथ में एक वैल्यू ऐड कर रहा हूं। ऐसे कैसे, b plus सी का मान सात एक्स लिख रहा हूं, c plus ए का मान मैं आठ एक्स लिख रहा हूं, क्योंकि इस सब के साथ कोई ना कोई मान गुणे में है। अब इन सभी का योग, इन सभी का योग और इन सभी का योग करते हैं, a plus B, B plus C, C plus A. A देखिए कितनी बार आ रहा है, दो बार, बी भी दो बार, सी भी दो बार, और बराबर में इन सब का योग हो जाएगा। तो two A plus two B plus two C बराबर छः, सात और आठ कितना होता है इक्कीस एक्स। बात अच्छे से समझ में आ गई होगी आप लोगों को। ए तीन बार, ए कितनी बार आ रहा है दो बार, बी भी दो बार और सी भी दो बार। यहां से दो कॉमन आ रहा है, A plus B plus C बराबर इक्कीस एक्स, दो यहां से हटेगा तो उधर चला जाएगा यानी भाग में। A plus B plus C का मान आपके पास इक्कीस बट्टा दो एक्स आया और मान दिया हुआ कितना है चौदह। क्या ये दोनों चीजें बराबर है या नहीं है? बिल्कुल है। इक्कीस बट्टा दो एक्स बराबर में है चौदह, सातिया इक्कीस, सात दूनी चौदह, दो को उधर भेजूंगा तो दो इंटू दो चार और ये तीन चला जाएगा बट्टे में। एक्स का मान आया चार बट्टा तीन। अब दिमाग लगाइएगा, अब आपको मान किसका चाहिए, सी का। मान किसका चाहिए, सी का। और सी का मान, ये एक्स वाला मान अगर मैं यहां रख दूं तो ए प्लस बी का मान तो आ जाएगा मेरे पास, और मेरे पास टोटल योग कितना है चौदह।
ए प्लस बी का मान जब मैं यहां रखूंगा, उसको इधर भेजूंगा, माइनस होके किसका मान आ जाएगा, सी का। तो अच्छे से देखिएगा कि ए प्लस बी बराबर है छः एक्स, ए प्लस बी बराबर छः इंटू एक्स का मान चार बट्टा तीन, तीन दूनी छः, ए प्लस बी टोटल कितना, चार इंटू दो आठ, ए प्लस बी अगर आठ है तो अगर उधर जाएगा तो सी का मान चौदह माइनस आठ कितना हो जाएगा, छः। कौन सा ऑप्शन सही है, ऑप्शन नंबर ए। अगर बहुत शानदार प्रैक्टिस आप लोगों के की हुई है तो ये प्रश्न कभी गलत नहीं होगा और बहुत ही कम टाइम में हो जाएगा। करना क्या है, सबका योग बराबर में 21, इधर ए बी दो बार, बी भी दो बार, सी भी दो बार आ रहा है, ये टोटल योग मैंने लिख लिया। यहां से दो कॉमन, दो उधर जाएगा, भाग में चला जाएगा। ये वाली वैल्यू इक्कीस बट्टा दो एक्स है, ऐसे कैसे क्वेश्चन में दिया हुआ है, A plus B plus C बराबर चौदह, ये दोनों चीजें बराबर हो जाएगी, बराबर होगी तो एक्स का मान आएगा। ये एक्स वाली वैल्यू जब मैं यहाँ पे ए प्लस बी के पास लाता हूं तो ए प्लस बी का योग आ जाएगा। अगर आपको एग्जामिनर यहाँ पे पूछे बी का मान बताओ, तो उस कंडीशन में आप क्या करोगे, ए प्लस बी है ये, ये बी प्लस सी है, आपको सी प्लस ए का मान चाहिए होगा। अगर आपको बी का मान पूछे तो उस कंडीशन में सी प्लस ए का मान यहाँ पे रख के बी का मान ज्ञात कर लेंगे। अगर आपको ए का मान पूछे तो बी प्लस सी का मान ज्ञात कर लीजिए। करना क्या है, एक्स वाली वैल्यू को यहां रखना है। ऐसे कैसे एक प्रश्न और देखते हैं इसमें, अच्छे से स्क्रीनशॉट लेके अपनी नोटबुक में ये प्रश्न नोट डाउन कर लीजिएगा, बहुत ही शानदार प्रश्न है और कंटिन्यू साथ में बने रहिएगा। प्रश्न एक और देखते हैं कि यदि ए अनुपात बी प्लस सी, ए अनुपात बी प्लस सी, इसका अनुपात आपके पास है एक अनुपात तीन, व साथ में एक और चीज दी हुई है सी अनुपात, सी अनुपात ए प्लस बी बराबर आपको दिया हुआ है पांच अनुपात सात। कितना दिया हुआ है, पांच अनुपात सात हो तो आपको बताना है बी अनुपात ए प्लस सी। बहुत शानदार प्रश्न आपके सामने है। ए अनुपात बी प्लस सी एक अनुपात तीन, सी अनुपात ए प्लस बी पांच अनुपात सात हो तो ये बताना है कि बी अनुपात ए प्लस सी क्या होगा। ऑप्शन देखिएगा, ऑप्शन चार है, ऑप्शन ए है आपके पास एक अनुपात दो, एक अनुपात दो, ऑप्शन बी है दो अनुपात तीन, ऑप्शन सी है आपका एक अनुपात तीन एंड ऑप्शन डी है दो अनुपात एक।
अब आपको समझ में आ गया होगा कि सर इसको हल करने के लिए ये दो चीजें हमारे पास हैं। अब इसका क्या सॉल्यूशन होगा? अगर मैं इसको ऐसे योग में लिख दूं तो उधर आप क्या कहोगे, तीन और एक चार, तीन और ये टोटल चार होगा। लेकिन क्या ये स्वतंत्र रहेगा? नहीं, क्योंकि इसके गुणे में कुछ ना कुछ आएगा। ये वन एक्स है, ये थ्री एक्स है, टोटल ए बी और सी इन सभी का योग, क्योंकि ये वाली वैल्यू ए अनुपात बी प्लस सी है एक अनुपात तीन, इसको अगर मान रखूं तो एक एक्स, मान के रूप में रखूं तो तीन एक्स, तो ए का मान ये है, बी सी का मान ये है, टोटल योग करूंगा तो चार एक्स हो जाएगा। ऐसे कैसे इसका रिजल्ट क्या आएगा, A plus B plus C बराबर पांच और सात कितना हो जाएगा बारह। लेकिन यहां क्या रखने वाला हूं, वाई। दोनों में ऐसे नहीं कि इधर भी एक्स रख लिया उधर भी एक्स, इधर वाले मान दोनों में सेम है। तो यहां से एक चीज आ रही है कि ये दोनों चीजें अगर बराबर है तो बराबर के उधर वाली भी बराबर हो जाएगी। चार एक्स किसके बराबर हो जाएगा, बारह वाई के। चार एक्स किसके बराबर हो जाएगा, बारह वाई के। ये वाला प्लस किया तो चार एक्स, ये वाला प्लस किया बारह वाई, टोटल देखा तो ये और ये इक्वल, तो ये और ये भी इक्वल हो गया। यहां से क्या आप एक्स वाई का अनुपात निकाल सकते हो? एक्स अनुपात वाई निकालते हैं। एक्स का मान इधर बारह, वाई का मान इधर चार, चार त्रि बारह, चार एकम चार, किसका अनुपात आया, एक्स अनुपात वाई का मान आया है। यहां से क्लियर हो चुका है कि ये ए बराबर कितना, ए का मान तो वन एक्स है, बी प्लस सी का मान कितना, तीन एक्स, यही है ना, ए का मान वन एक्स और बी प्लस सी का मान तीन एक्स, तो ए बराबर वन एक्स है, यानी वन एक्स का मान कितना है तीन, एक इंटू तीन कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा। ऐसे कैसे बी प्लस सी कितना है तीन एक्स, तो तीन इंटू एक्स का मान कितना है, एक्स का मान है तीन, तीन इंटू तीन कितना हो जाएगा नौ। आगे देखिएगा, सी बराबर पांच वाई लिया है, ए प्लस बी बराबर सात वाई। और ध्यान दीजिएगा कि अगर आपको दो सेम अनुपात मिल जाए, इन दोनों का योग करने पर परिणाम, तो उस समय आपको जो चर मान लेना है वो अलग-अलग लेना होगा। यहां पर सी का मान पांच इंटू वाई, पांच वाई का मान कितना है एक, पांच इंटू एक पांच। ऐसे कैसे ए प्लस बी बराबर सात वाई, सात इंटू वाई का मान कितना है एक, सात इंटू एक कितना सात। लेकिन अब अपन को चाहिए बी अनुपात ए प्लस सी, बी अनुपात ए प्लस सी चाहिए। बी का मान है क्या? ए का मान तो आपके पास तीन है, सी का मान आपके पास पाँच है। अब आपको चाहिए किसका मान? ए का मान है, सी का मान है, बी का मान चाहिए, तो कैसे निकालोगे? यहाँ पर बी प्लस सी मिलके कितना हो रहा है? नौ। सी का मान कितना है? पाँच। तो सी का मान पाँच उधर भेजूंगा तो बी का मान नौ माइनस पाँच चार आ जाएगा। तो बी का मान चार अनुपात ए का मान तीन, सी का मान पाँच, टोटल चार अनुपात आठ यानी एक अनुपात दो अपने पास क्या आ जाएगा? आंसर। और ये क्वेश्चन बहुत शानदार प्रश्न, बहुत ही हाई लेवल के हैं, अच्छे से इन्हें क्लियर कर लीजिए क्योंकि पटवार के एग्जाम में भी हाई लेवल के शानदार प्रश्न पूछे जाते हैं। और आप लोगों के लिए क्विज कॉन्टेस्ट जो बहुत जल्द पार्ट टू जिसका आयोजित होने वाला है उसके लिए भी आप तैयार रहिएगा। अब जो टाइप नंबर फोर्टीन है उसके बारे में मैं डिस्कस करने जा रहा हूं, लेकिन ये चीज़ आपको समझनी है कि इनका योग और उनका योग, इधर चर मान अलग उधर चर मान अलग लेना है। फिर ये समीकरण इन दोनों को देखा तो ये बराबर हो गया, x अनुपात y आ गया। x और y का मान आते ही यहाँ पर a का मान जो है, BC का मान वो है, उसके अकॉर्डिंग वैल्यू निकाल ली, क्योंकि x ही तो इनके गुणे में है, उधर y गुणे में है, तो y के अकॉर्डिंग मान आ गया और मान आते ही हमने अनुपात ज्ञात कर लिया। कौन सा ऑप्शन सही हो गया इसके लिए? ऑप्शन नंबर ए। और टाइप नंबर फोर्टीन उसके अंदर आपको बहुत शानदार चीज़ें देखने को मिलने वाली है, क्योंकि एग्जाम में बहुत बार प्रश्न आता है, प्रथमानुपाती ज्ञात कीजिए, मध्यानुपाती ज्ञात कीजिए, वितत अनुपाती ज्ञात कीजिए, और भी खूब सारे चतुर्थ अनुपाती ज्ञात कीजिए, तृतीय अनुपाती ज्ञात कीजिए, अनुरूपी संख्या ज्ञात कीजिए। इससे रिलेटेड खूब सारे प्रश्न पूछे जाते हैं। एक बार इनका देखिएगा आप लोग कि ये वास्तविकता में होता क्या है। टाइप नंबर फोर्टीन, ए अनुपात बी समानुपात सी अनुपात डी। आपको कोई प्रश्न मिले और उसकी इस प्रकार की कंडीशन मिले, ये वाली चीज क्या कहलाती है पहले उसके बारे में समझ लीजिए। इसे कहा जाता है प्रथमानुपाती। क्या कहा जाता है? प्रथमानुपाती। ए का जो मान होता है वो प्रथमानुपाती कहलाता है। अब बीच में जो मान है उसे मध्य अनुपाती बोला जाता है। ये वाला मान क्या कहलाएगा? मध्यानुपाती।
इसे क्या बोला जाएगा? मध्यानुपाती। और अंतिम जो मान है इसे बोला जाता है तृतीयानुपाती। क्या बोला जाता है? तृतीयानुपाती। ये बहुत शानदार चीज है। अब अच्छे से इसे नोटबुक में जरूर लिखिएगा कि मध्य अनुपाती को और किस नाम से जाना जाता है, चतुर्थ अनुपाती किसे कहा जाता है, सारी चीजें एक साथ क्लियर करते हैं। इसको अनुरूपी संख्या भी कहा जाता है, इसे अनुरूपी संख्या भी कहा जाता है और साथ ही इन्हें सिमिलर नंबर भी बोला जाता है। किसे? जो बीसी है इसे सिमिलर नंबर अगर इंग्लिश में मिले तो। प्रथमानुपाती, ये है मध्यानुपाती, इसी के साथ इसको अनुरूपी संख्या भी कहा जाता है, इसे सिमिलर नंबर इंग्लिश में भी बोला जाता है, लेकिन कभी-कभी ये हिंदी में ही लिखा हुआ आता है तो उसका भी विशेष ध्यान रखें। और डी तृतीय अनुपाती, चतुर्थ अनुपाती, और किस नाम से जाना जाता है? इसे चतुर्थ अनुपाती भी कहा जाता है, चतुर्थ अनुपाती। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज, इसे वितत अनुपाती भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? वितत अनुपाती। सबसे इंपॉर्टेंट चीज यही है, क्योंकि एग्जामिनर आपको तीन मान देता है, तीन मान देके पूछता है कि इसका वितत अनुपाती ज्ञात कीजिए। वितत अनुपाती का तात्पर्य है कि ए बी सी नहीं, डी का मान चाहिए आपको। वो सिमिलर नंबर पूछ ले तो उस कंडीशन में आपको बी और सी दोनों के मान चाहिए। बात क्लियर हो रही होगी आपको, अच्छे से समझ में आ रहा होगा। मैं यही चाहूंगा आप लोगों से कि आप इस वीडियो को अपने मित्रों तक अच्छे से शेयर कर दीजिए, क्योंकि उनको भी ये चीज़ मिले, उनका भी नॉलेज बढ़े और उनको भी अपने एग्जाम में इसका फ़ायदा मिल सके। तो इसके ऊपर आधारित कुछ एक प्रश्न देखते हैं। जैसे आपके सामने एक प्रश्न है, चार चार बारह सोलह का प्रथमानुपाती ज्ञात करो। सबसे पहला प्रश्न मेरा यही है कि इसका चार बारह और सोलह का क्या निकालना है, प्रथमानुपाती। यानी ए बी सी और डी आपके पास चार वैल्यूज है, उसमें से आपको ए का मान चाहिए, क्योंकि तीन मान आपके पास है। अच्छे से देखिएगा, ए अनुपात बी समानुपात सी अनुपात डी, यही चार्ट बना हुआ है। आपको क्या चाहिए, प्रथमानुपाती ज्ञात करना है। प्रथमानुपाती का मतलब चार बारह और सोलह, ये ये पीछे वाले मान है। आपको ए का मान चाहिए, ए का मान चाहिए तो ए को एक्स रखा, बी का मान कंटिन्यू आपको ये सारे मान फिर पीछे रख देने। ऐसे नहीं कि सर ये बी कौन है इसमें से, सी कौन है इसमें से, डी कौन है, अलग अलग से इसका निर्धारण नहीं होगा। बी का मान चार, सी का मान है आपके बारह एंड डी का मान है सोलह।
तो अच्छे से ये चीज समझिएगा कि x इंटू सोलह और बारह इंटू चार, यानी इस प्रकार के समानुपात को अगर हल करना चाहते हो तो क्या करोगे, बाह्य पदों का गुणनफल बराबर मध्य पदों का गुणनफल। तो x इंटू सोलह किसके बराबर होगा, चार इंटू बारह के। किसके बराबर होगा, चार इंटू बारह। तो x का मान चार इंटू बारह बट्टा सोलह, चार के पहाड़े से सोलह चार बार करता है, चार के पहाड़े से बारह तीन बार, x का मान कितना आ जाएगा, x बराबर हो जाएगा आपका तीन। प्रथमा अनुपाती पूछे तो प्रथमा अनुपाती ही ज्ञात करना है। अच्छे से इस प्रश्न को वापस देख लीजिएगा। चार, बारह और सोलह का प्रथमा अनुपाती चाहिए, यानी ए, बी, सी और डी जो चार मान है उसमें से ए चाहिए आपको, बी, सी, डी इन तीनों को मानिए और ए का मान कितना आ जाएगा, एक्स। एक्स को ए माना तो वो तीन आ रहा है। ऐसे कैसे एक प्रश्न और है, सोलह, बारह और चार का क्या निकालिए, प्रथमा अनुपाती ज्ञात कीजिए। तो इस प्रकार का अगर ये प्रश्न आ गया तो इसका आप प्रथमा अनुपाती किस प्रकार ज्ञात करोगे। आपको यहां से एक फॉर्मूला बना रहे हैं, उस फॉर्मूले को अच्छे से देखिएगा। अगर प्रथमा अनुपाती ज्ञात करना हो जब ए, बी और सी दिया हुआ हो, अगर ये गिवन हो यानी तीन मान आपको दिए हो, हर बार प्रश्न में तीन मान होंगे, उसी कंडीशन में आप प्रथमा अनुपाती ज्ञात करोगे। तो तीन मान हो और प्रथमा अनुपाती ज्ञात करना हो तो उस कंडीशन में करना क्या है, प्रथमा अनुपाती के लिए एक फॉर्मूला है, इन तीनों में से किन दो का गुणा ऊपर रहेगा और किस एक का गुणा, सॉरी किस एक का मान नीचे रहेगा, वो चीज अच्छे से समझ लीजिएगा। यहां पर बी ए इंटू बी बट्टा सी, इन तीनों को अपन ए बी सी मानते हैं, ए बी और सी मानते हैं, इन दोनों का गुणा करके इसका भाग लगा दीजिए, ए इंटू बी बट्टा सी यानी ए सोलह बी बारह और सी का मान किसको लिया मैंने, चार को, चार चौक सोलह, बारह चौक अड़तालीस, वैल्यू आ गई आराम से। जब आपको तीन मान दिए और प्रथमा अनुपाती ज्ञात करना कहा जाए प्रश्न में तो करना क्या है, शुरुआती दो मानों को गुणा करके अंतिम मान का उसमें भाग लगा देना है। और बड़ा ही सरल तरीका है ये अगर आप प्रथमा अनुपाती ज्ञात करना चाहते हो। ऐसे कैसे द्वितीय अनुपाती, सॉरी मध्य अनुपाती है, तृतीय अनुपाती है, चतुर्थ अनुपाती है, उसके अकॉर्डिंग वो वाले प्रश्न भी हम करेंगे। लेकिन एक अनुरूपी संख्या से रिलेटेड प्रश्न को देखते हैं। अगर आपको कह दिया जाए अनुरूपी संख्या बताइए, अनुरूपी संख्या का तात्पर्य है आपके मध्य अनुपाती से, मध्य अनुपाती कह सकते हैं, अनुरूपी संख्या कह सकते हैं, या फिर हम कह सकते हैं सिमिलर नंबर। तो आठ तथा अठारह का, आठ तथा अठारह की अनुरूपी संख्या बताइए, की अनुरूपी संख्या बताइए। तो कैसे ज्ञात करेंगे? आठ तथा अठारह की अनुरूपी संख्या प्रश्न है और हमको पता है कि ए अनुपात बी समानुपात सी अनुपात डी, इसमें ये वाली चीज अनुरूपी संख्या है, तो ये वाला मान और ये वाला मान रखना कहाँ है? इसको ए बनाइए, इसको डी लास्ट में रख दीजिए, क्योंकि आपको बी और सी का मान चाहिए। तो ए आठ रख दिया, बी और सी ये दोनों मध्य में हैं और डी का मान अट्ठारह। लेकिन मैंने आपको कहा कि ये दोनों मान समान रहेंगे तो ये भी x और ये भी x। करना कैसे है? मध्य पद का गुणनफल बाह्य पदों का गुणनफल x into x x square, आठ इंटू अठारह, तो आठ इंटू अठारह कितना होता है? एक सौ चौवालीस। स्क्वायर जब हटेगा तो उधर रूट आएगा, परिणाम में कितना आ रहा है? बारह। वापस रिपीट कर रहा हूं, अच्छे से ध्यान दीजिएगा। अनुरूपी जब संख्या ज्ञात करनी हो तो ये वाली ए अनुपात बी समानुपात सी अनुपात डी, ये वाले मध्य पद में जो लिखा है वो अनुरूपी संख्या कहलाती है। तो ए और बी का, सॉरी ए और डी का मान आपके पास है आठ अठारह, ये दोनों मध्य में एक्स एक्स मानना है। करना कुछ नहीं है, सीधा शॉर्ट। अगर अनुरूपी संख्या निकालनी है, अगर मध्य अनुपाती निकालना है, अगर आपको सिम, सिमिलर नंबर निकालना है तो करना क्या है, उन दोनों का गुणा, जो भी आपको प्रश्न में दे उन दोनों संख्याओं का गुणा, जैसे आठ इंटू अठारह है, इन दोनों का गुणा और ऊपर क्या लगा दो, रूट। दोनों संख्याओं का गुणा करके क्या कर दीजिए, रूट लगा दीजिए। टोटल देखिए रिजल्ट क्या आ रहा है, एक सौ चौवालीस। एक सौ चौवालीस किसका है, बारह का। और ये तरीका सरल से सरल तरीका अगर आप हल करना चाहते हो, जैसे प्रथमा अनुपाती अगर तीन संख्याएं दे तो पहले दो संख्याओं को गुणा कर लीजिए और तीसरी का उसमें भाग लगा दीजिए, इससे इजी कुछ नहीं हो सकता। अगर आपको अनुरूपी संख्या पूछे तो उन दोनों का गुणा करके रूट निकाल दीजिए। क्लियर है ना? ऐसे कैसे अगर मैं कह दूं दो सौ उन्नबे, दो सौ उन्नबे और दो सौ उन्नबे तथा साथ में आपको दे दें एक सौ उनसत्तर, इसकी अनुरूपी संख्या बताइए, तो आप क्या करोगे, सीधा सा हल कर देना है, इन दोनों को गुणा करके, इन दोनों को गुणा करके रूट निकाल दीजिए। लेकिन जब आपको बड़ी संख्या मिले तो थोड़ा उसको सोचना है कि क्या ये संख्याएं किसी का रूट है क्या। दो सौ उन्नबे सत्रह का रूट होता है, एक सौ उनसत्तर किसका होता है, तेरह का। अब सीधा गुणा कीजिए, इसका हल हो चुका है, इसका भी हल हो चुका है। सत्तर तिया इक्यावन, सत्रह और पाँच कितना होता है, सत्रह और पाँच बाईस हो जाएगा, दो सौ इक्कीस अपना क्या हो जाएगा आंसर। क्योंकि दो सौ उन्नबे मैंने सत्रह ज्ञात कर लिया, एक सौ उनसत्तर को तेरह लिख दिया है। तो आपको अच्छे से ये वीडियो पूरा देखना है और जहाँ तक मुझे हंड्रेड परसेंट उम्मीद और विश्वास भी है आप लोगों से कि आपको ये सारी चीज़ें समझ में आई होगी, तो इसलिए आप लोग इसे ज़रूर शेयर करोगे और कंटिन्यू बने रहें हमारे साथ और इसी प्रकार आप अपना सपोर्ट हमारे साथ बनाए रखें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और भी शानदार प्रश्नों के साथ, लेकिन उसमें मैं बात करूंगा आपके तृतीय अनुपाती या चतुर्थानुपाती या वितत अनुपाती क्या होता है। बहुत इंपॉर्टेंट टाइप की बात करेंगे आगे वाले वीडियो में। तब तक अच्छे से पढ़ते रहें। धन्यवाद।